BBS second year तथा MBS second semester अंत्रगत account subject को standard costing चाप्रमास हूँ आमी र लेवर variance संग संबंधित multi-level को labor variance संबंधित problem अरू solution गरने सहूँ आजगो class मा र यो बंद आगीलो class मा आमी multi-level without idle time संग संबंधित condition को specimen format को गुरा गर्यों और स्वही format मा बेस वायर आज़ा आमी labor variance संग संबंधित multi-level को केश लाई solution गरने सहूँ और मैने यहां अल्रेडी यहुटा question र स्वही question अनुशार को यहां format पनी लियरो पस्तित भायेगो छो प्राब format मा आमी material मा जस्ते गरे रहां आमी labor variance माने calculation कर सहूँ और मैंले यह बंदा अगिलो class मा क्लास को वीडियो मा प्रस्तुत गरेगो थिये यहांने आमी time लेख सहूँ time t hours लेखदा बने फरकपार दाई ना तेस्ताई mix आमी यहां mix calculation कर दा numbers number of flavor चाहिए कथी छो त्यो number of flavor और और को साइड मा आमी rate दुईटा को relation लाएर छों material variance मा बने आमी quantity रप्राइस दुईटा को relation लाएर थियों अब इसको आधार मा आमी average price calculation कर शों average rate अब average rate ला आमी calculation लेखना सजीले गोस बने रएर बन्षों र रिजल्ट बनने वित्तिके यानि रामी last column मा result लेख सों र रिजल्ट बने को t time into ar average rate मांड लाए गर्षों र एसरी calculation गरे र प्राप्त हुने रिजल्ट बने को आमरो a औनी b c र d उने छा र इसला आमी arrange गरने विलामा सबबंधा सुरू मा योटा मात्र यस तेस बची 2 उटा यस औनी 3 उटा यस एसरी आमी लेख सों र बाकी बचे को column अरो मा a a a a a a r a आमी एसरी आरेंज गाशां तो यही इन्फर्मेशन अरचे आमी यहां से खोजदे रागदे गरनु करने विलामा यो जुन टाइम भएगो यस यस बनेगो यस इस्टार हो आमी यहां इस्टैंडर्ट्टाइम फर अक्चु अल अउट्पूट निकालनु करने मुँँछ तसरत महिले यानिर यस इस्टार क्याल्कुलिशन गरदा पर्योग गरीने फॉर्मूला इस्टैंडर्टाईम अपना इस्टैंडर्ड आउट्पूट इंट्वू आक्चु गेंग ले युटा समु अले एक गंटा मां 50 यूनिट प्रडक्षन गरना सक्षा भन्छ आई ना अब कोईशन मां दीए अनुशार अब यो 50 यूनिट भनेको तर इस्टेंडर आउटपूट भाई आल्यों तेवेर मैले यूनिट यूनिट इस्टेंडर आउटपूट मां जाई 50 लेखना सक्षू अब इस्टेंडर आउटपूट पर गेंग आउवर भनेको छाने यूटा समु आले एक गंटा काम गरता एती उत्पादन गरना सक्षेको हो क्वेशन मां दीए यानिरा आमिजंग कोती जाना संता बंधा 20 सकिल्ड 30 सेमी सकिल्ड रो 60 अनि सकिल्ड गरेटा जम्मा जम्मे 110 जाना संद 110 जानाले एक गंटा काम गरनु भनेको 110 कंटाओ एक जानाको 110 कंटाओ तसाता आमी यानीर इस्टांडर टाइम लेखने बेलामा ये शरे गेंग आवर मा प्रोडक्शन गरेगो दीओ बने क्वांटिटी दीओ बने जती नम्मर चाहें दीएको छा ते नम्मर ले मॉट्डिपलाई गरेगो आमी निकाल शोंँ अईदे यानीर एक से दस गंटा सम्म चाहें किये गरे गराईशा तो मन्था काम गर्दा 50 यूनिट्स प्रोडिस गराईशा बने रहा आमी लेखें क्याल्कुलेशन गरना सक्यों अनि इन्टु एक्शुल आउट्पूट बने को क्वेशन मा आम लाई 1600 बीए गोशा यो 1600 बने को चाहें एक्शुल आउट्पू प्रोड़क्शन गरने बनेर दे कोशा तो सर्था हमी यो क्याल्कुलेशन गरता कती आउट्पूटू आउट्पूटू रहीछा फूट्पूटू दे कोशा या निर या सिस्तायर को ठाउमा मोईले 35 20 लेहें अब इसे ही गरे रहा आमी इक्सुल तरफ को टाइम मा जान्छुन अब एक्सुल तरफ को टाइम कश्री क्या् oppose गरने तुष बन्दा यहान एक्सुल टाइम बने रहा 30 एवर्स व uses working period देह को चां तो working period इन्टु वर्किंग पिरियड तपाएको 40 आवर्स नम्मर फॉर कर भानेको एक्शुल तरफ कदी शाथ वन्दा 80-20 रर 10 गरेरा यहां पनी 110 शा तसरता आमी क्या गर सामने यो 40 आवर वर्किंग पिरियड भायो इन्टु 110 गरेरा आमरो कदी आउशात वन्दा 4400 आउशा त्यो 4400 भनेको शें एक्शुल तरफ को टाइम उन्छा यानि रहा 4400 ला आमी देखाऊंशा एक्शुल तरफ को टाइम मा अब एसे अनुशार यां आमी शामका कती वटा शंत बन्दा तीन की सिंगा वर्क अरुषा नैं स्किल्ड सेमी स्किल्ड रावन इसकिल्ड यानि रामी तेसेलाक क्यालकुलेशान गरेरा देखाऊंशा उं इस्टैंडर को नम्मर लिंच हूँ रा इस्टैंडर के रेट लिंच हूँ तो साथ इस्टैंडर को टेवल मा एरूँ 20 skilled बने कोछ आई ना और रेट आमला है 10 देकोछ इस्टैंडर के युरनुपर्यो 30 semi skilled बने कोछ रेट 5 देकोछ 60 skilled बने कोछ इस्टैंडर को नम्मर लिंच हूँ रा इस्टैंडर के रेट लिंच हूँ अब यहाँ पनी यो बन्दा पचिल्डो मा पनी सेम ओएस्टाइद बने शी यहाँ पनी आमी के गरने सकने बने कोछ बन्दा 20 इंटु 10 प्लस 30 इंटु 5 अणी प्लस 60 इंटु 3 गरना सकीन छाँ यो जती multiply गरे रा प्लस गरने बने काछ हूँ यो multiply गरे रा आमी प्लस गरे रा यहाँ राखश हूँ तर तेसला जती number लेचाए multiply गरे राशा हूँ तो number of sum of number लेचाए के कर्शा हूँ divide गर्शा हूँ तर अब्रेज रेट नी खाल्षा हूँ तो सर्त इंटु 10 गरना 200 आमाशा प्लस और 30 इंटु 5 गरना 150 आमाशा प्लस और 60 इंटु 3 गरना 180 आमाशा यह सब जोड़दा आमरो कती आउशा तमना 530 आउशा और यह 530 ला यह आमरो number लेचाए के करनु परे डिवाइड गरनु परे जस्तो 20 30 रो 60 बनेशी यह आमरो 110 बो 110 ले डिवाइड गरे आमी के कर्शा हूँ रेट निकाल्षा हूँ और यह तरी rate निकालदा कती आउशा बन्दा 4.8181 आउशा यह rate ले आमी यह प्राप्त भगो average rate ले आमी multiply गरशा हूँ यह timeline तसवार्था इन्टु time बनेगो 3520 चा और यह संगा multiply करदा कती आउशा तमन्दा 16960 आउशा तेल्ला आमी प्राप्त गर्यों त्या राख्यों आउशा तमन्दा 16960 आउशा तेल्ल यह सही करें आम्रों यह second को पनी rate सेम आउशा 4.818181 आउशा है यह पनी 4.818181 आउशा आई और यह इसली पनी इन्टी गरनों परें यह लाए 44 अंडेट लाए मंडेट लाए लाए गरनों परें तेशो गरदा यहा कती आउशा तमन्दा 21200 आउशा दोस्रों मा आमी 21200 ब बीको result प्राप्त करें अनि अब आमी थाड मा जाओ थाड मा पनी आमी संग तीन उठाई स्किल्ड सेमी स्किल्ड रा अनिश्किल्ड के लागी अलग अलग गरनों करें एक्सुओल को नम्मर एरनों करें परें परेंशान मा एक्सुओल को नम्मर वन्या थेन चा 20 चा रो 80 और इस्टैंडर को rate वने पसी अगी गे rate हुने हो इन्टो 10 इन्टो 5 इन्टो 3 प्र इस लाइपने आमि एड गरेडा rate निकालनों करे जट्ब 10 इन्टो 10 गर्दा 100 गो प्लस 20 इन्टो 5 गर्दा यह गोने 10 गो प्लस 80 इन्टो 3 गर्दा यह 240 हुने हो यह सरी आम्रो 440 आउने भो 440 लाई यो रेट अरू एक यारे नम्मर अरू गो सम ले डिवाइड गरू करू जस्तो 10,20,30 भो 30 रो 80 करदा 110 उने भो रो डिवाइड बाईड बाई 110 करदा आम्रो यो रेट चाहिए 4 आउने भो 4 ले आमी मॉन्टिपलाई गर्शों इन्टू 4400 लाई रो एशो करदा 17,600 आउने भो या आमी देखायों तेसवची यो बंदा पसिल्लो कोलम मा आमी पसिल्लो रो मा आमी के गरने भायो बने एक्शुल को नम्मर लेंच हो रो एक्शुल को रेट लेंच हो अब आमी योज करने इन्फर्मेशन अणो रो भाने गो चाnoc लिह एक्शुलग ली लिनू गरने उना ले एक्शुल तर्फ नम्मर देखो छ रेट नैन देखो छ तेस्ताई 20 नम्मर देखो च रेट देखो अब यह आमी multiply करशाँ एड करशाँ चस्तो 10 x 9 करदा 90 हुनेगो 20 x 6 करदा 120 हुनेगो 18 x 2 करणु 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 करदा 160 हुनेगो यह सब बेला आमी एड करणु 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 करदा 370 हुनेगो 370 दिवाइद भाइ यह क्यारे नम्मर को सम बनेगो 110 डिबाइड बाइ 110 गर्णु गर्यों ये सो गर्दा 3.3636 आऊँछा अनी इन्टु 4400 सामा मौंटिबलाई गर्णु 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 गर्दा 14800 आऊँछा ये सरी आमी चाहिए टेबल क्याल्कुलेशन गर्यों टेबल क्याल्कुलेशन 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 गर्णु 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 ग यो मांचे राम्रो एडुकेटटव सा आम लेड़ को लागी बनाएगो फ़र्मुला आहिना यो मांचे राम्रो एडुकेटव सा बनेर बनायों labor yield variance, labor mixed variance, labor rate variance, labor efficiency variance, स्abilities variance, और labor cost variance, सुरी, b variance अब यह आमी calculation गरने वेलाम आउव कोछा ही गरता हों तो मन्दा a-b, b-c, c-d, a-c, ए-d अब यह सोचे आमी के गरता हों तो जह एकुलेसन गरता है यहां भेलोरू निकालशाँ जस्तो ए बनेको रिजल्ट कदीशा तबन्दा आमरो 16960-B बनेको 21200 सा अनि यो दुई टागो डिफ्रेंस आमी निकालशाँ महीना 16960-21200 यहां भेलोरू आउंस तरह नेगेडिब महां आउंस अन्फेवरेबल भो अनि तेस्ते आमी बी माइनस सी मा जान्छों और बी माइनस सी गरने वेलामा बी को रिजल्ट बनेको आमरो 21200 सा माइनस सी बनेको 17600 सा अब यहां आमी फेरी के गरने भाएंस 21,200 sensitivity-17600 घर्शां यहां तरह यह पुजिटिभ माम आउंसा फेरीबल भू तेस्ते आमी सी माइनस डी गर्शां सी बनेको 17600 माइनस डी बनेको 14800 सा 17600 माईनस 14800 यह अज अगर धा 2800 आउंसा और यह पनी पोजिटिव मा आउने होना दे फेबरेबल यव लेखियों आमी र तेसे गरे र ए माइनस सी बनेको छा ए बनेको 16960 माइनस अनी सी बनेको 17600 यो द्वीटागो बने डिफ्रेंस निकालां 16960 माइनस 17600 यो आमरो जम्मा 640 आऊँछ नेगेटिव मा आएको ना दे अन्फेबर बनेको अनी त्यो बन्दा पहुची आमरो ए बनेको 16960 माइनस डी बनेको 14800 यो डिफ्रेंस निकालां 16960 माइनस 14800 यो रिजल्ट बनेको 2160 आऊँछ तरफ पोजिटिव माँछ तसर्थ इसलां आमी फेबरेबल बनेको इसली आमी लेबर इल्ड वेरियंस को रिजल्ट बन लेबर रेट वेरियंस डाइनस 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 माँच छू अर आजाको कलासन माँच माँच यो यह को ऊच्छन को सलूचन मातरे प्रस्चूद गरें और आउदो कलासमा फेरे यस्ते किसिन का कोईशन अरूली रह उपस्तित उने नहीं चुबन दै यहार समक् झाल झाल